Hello friends, welcome back to our channel Gyan- Videos. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गुड़ के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आयुर्वेद में अनेकों ग्रंथों में ये बताया गया है कि गुड़ यानी जैगरी खाने के कितने ज़बरदस्त फायदे होते हैं और इसके फायदे के बारे में आपने कितने यूट्यूब पर Videos भी देखे होंगे। पर गुड़ खाने से हमारे शरीर को पूरी तरह से लाभ तभी मिलता है जब हमें इसे खाने का सही तरीका और सही समय का पता हो। तो चलिए इस वीडियो में हम जानेंगे कि गुड़ खाने का सही तरीका क्या है, गुड़ खाने का सही समय क्या है, गुड़ खाने के क्या फायदे होते हैं। इसके साथ साथ हम जानेंगे कि दिन भर में हमें कितना गुड़ खाना चाहिए और किन लोगों को गुड़ का सेवन नहीं करना चाहिए, ये भी मैं आपको बताऊंगी। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको गुड़ के बारे में कंप्लीट जानकारी दूंगी। इसके लिए वीडियो बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखिएगा। पर इससे पहले मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आप हमारे Videos को सबसे पहले देख पाएं। दोस्तों, गुड़ गुणों का भंडार है। यह एक ऐसी गुणकारी औषधि है जिसका उपयोग लगभग सभी करते हैं। इसका रंग हल्के पीले से लेकर डार्क ब्राउन कलर का होता है और इसकी तासीर गर्म होती है, इसलिए सर्दियों के मौसम में इसका सेवन करने से हमें और भी ज्यादा लाभ होते हैं। इसके अलावा गुड़ में नेचुरल मिठास होती है, जिस वजह से इसे खाना सभी को पसंद होता है। और फ्रेंड्स, गुड़ में calcium, iron, potassium, sodium, phosphorus और प्रोटीन भरपूर मात्रा में होता है। इसके साथ साथ इसमें विटामिन ए, विटामिन बी और कार्बोहाइड्रेट्स जैसे पोषक तत्व भी पाए जाते हैं। इसलिए नियमित रूप से गुड़ का सेवन करने से कई गंभीर बीमारियां होने से बचा जा सकता है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि गुड़ हमारे लिए किस तरह से फायदेमंद है, यानी इसका सेवन करने से हमारे शरीर में क्या-क्या जबरदस्त फायदे होते हैं। चलिए आपको बताते हैं। गुड़ हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को स्वस्थ रखने में बेहद मददगार होता है। यदि आप रोजाना खाना खाने के बाद गुड़ का सेवन करते हैं तो इससे आपका डाइजेशन अच्छा रहेगा। इसके अलावा गुड़ हमारे शरीर से हानिकारक टॉक्सिन्स को बाहर निकालकर हमारी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करता है। और अगर आपको ज्यादातर कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज की समस्या रहती हो तो गुड़ का नियमित रूप से सेवन करें, इससे कॉन्स्टिपेशन की समस्या दूर हो जाएगी। फ्रेंड्स, गुड़ में कैल्शियम, फास्फोरस जैसे बेहतरीन तत्व पाए जाते हैं जो हमारी हड्डियों को मजबूत बनाए रखने में बेहद मददगार होते हैं। जी हाँ, यदि आप नियमित रूप से गुड़ का सेवन करते हैं तो इससे जॉइंट पेन यानी जोड़ों में दर्द की समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है। अगर आपको एक्ने की प्रॉब्लम हो तो आपको गुड़ का जरूर सेवन करना चाहिए। दरअसल गुड़ हमारे ब्लड से हानिकारक टॉक्सिन्स को बाहर कर हमारी त्वचा को साफ रखता है, इसलिए इसे ब्लड प्यूरिफायर भी कहते हैं। और फ्रेंड्स, हमारी त्वचा तभी चमकदार होगी जब हमारा ब्लड सही तरह से प्यूरिफाई हो। इसके अलावा गुड़ हमारी स्किन को टाइट कर झुर्रियां यानी व्रिंकल्स हटाने में भी मदद करता है और त्वचा को सेहतमंद बनाए रखता है।
गुड़ में काफ़ी अच्छी मात्रा में सुक्रोज पाया जाता है, इसलिए इसका सेवन करने से हमारे शरीर में दिन भर एनर्जी बनी रहती है। इसके अलावा दोस्तों, गुड़ की तासीर गर्म होती है, जिस वजह से सर्दी, खांसी, जुकाम और खास तौर पर यह कफ में राहत देता है। इसके साथ साथ यह इम्यूनिटी यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में भी मदद करता है। फ्रेंड्स, अस्थमा के इलाज में गुड़ काफी फायदेमंद होता है। जी हाँ, गुड़ में एंटी एलर्जिक और आयरन प्रॉपर्टी होती है, तो अगर आप गुड़ और काले तिल के लड्डू बनाकर खाएं तो इससे अस्थमा में काफी हद तक राहत मिलेगा। अगर आपके शरीर में खून की कमी हो यानी आपको अनीमिया हो तो इस समस्या में भी आपको गुड़ का सेवन करना चाहिए, क्योंकि गुड़ में आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है और इसका रेगुलर सेवन करने से ये आपके लिए फायदेमंद होगा। जिन महिलाओं और लड़कियों को पीरियड्स के दौरान बहुत पेट में दर्द की शिकायत रहती है या फिर पीरियड समय पर नहीं आते तो उनके लिए गुड़ काफी फायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें कई विटामिन और मिनरल्स होते हैं, इसलिए पीरियड्स के दौरान गुड़ खाने से पेट दर्द कम होता है। ये तो हमने बात की कि गुड़ के क्या फायदे होते हैं, पर दोस्तों गुड़ खाने का हम पूरी तरह से लाभ तभी उठा सकते हैं जब हमें इसे खाने का सही समय और सही तरीका पता हो। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ गुड़ खाने का सही समय और सही तरीका क्या है। दोस्तों वैसे तो आप गुड़ का सेवन दिन भर में किसी भी वक्त कर सकते हैं, पर अगर आप गुड़ सुबह खाली पेट खाते हैं तो ये आपके लिए और भी ज्यादा फायदेमंद होगा। फ्रेंड्स, गुड़ की तासीर गर्म होती है, इसलिए आप पानी के साथ घोल कर पीते हैं तो ये आपके शरीर को ठंडक देता है। असल में सुबह सुबह हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम काफी ज्यादा एसिडिक होता है, जिसके कारण हमारे ब्लड के अंदर एसिडिक कंटेंट की मात्रा बढ़ जाती है और अगर हमारे शरीर में ब्लड ज्यादा एसिडिक हो जाता है तो कई बीमारियां होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए अगर आप रोज सुबह खाली पेट गुड़ खाते हैं तो ये हमारे ब्लड को एल्कलाइन करने में मदद करता है, क्योंकि गुड़ एल्कलाइन नेचर का होता है। और अगर आप सुबह खाली पेट एक छोटा टुकड़ा गुड़ खाने के बाद ऊपर से एक ग्लास गुनगुना पानी पी लें तो इससे आपके जोड़ों में दर्द की शिकायत दूर हो जाएगी। इसके अलावा आप सुबह खाली पेट गुड़ की चाय भी पी सकते हैं। जी हाँ, इसके लिए आप एक बर्तन में दो कप पानी डाल दें और फिर उसमें एक छोटा सा गुड़ का टुकड़ा डाल दें, फिर एक चम्मच जीरा डाल दें और अब इस पानी को इतना उबालें कि पानी लगभग एक कप जितना हो जाए। फिर इसे छान कर आराम से चाय की तरह सिप सिप करके पिएं। ये आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। दोस्तों गुड़ का सेवन आप भीगे चने के साथ भी कर सकते हैं। इसे आप मॉर्निंग में वर्कआउट के एक घंटे पहले या फिर वर्कआउट के एक घंटे बाद भी खा सकते हैं। इससे न सिर्फ आपका पाचन तंत्र मजबूत होगा बल्कि इससे आपके शरीर में दिन भर एनर्जी बनी रहती है और ये कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज की प्रॉब्लम को भी जड़ से खत्म करता है। इसके अलावा आप दोपहर के भोजन के बाद थोड़ा सा गुड़ का टुकड़ा खाएं तो इससे खाना आसानी से हजम होगा। और अगर आपको गुड़ इस तरह से खाना पसंद नहीं है तो आप गुड़ की बनी चिक्की, गुड़ से बने लड्डू या फिर गुड़ से बना हलवा भी खा सकते हैं। ये भी आपके लिए हेल्दी होगा। या फिर आप चाहें तो गुड़ की रोटी खा सकते हैं।
और अगर आपको रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो या फिर गठिया रोग हो तो छोटे से गुड़ के टुकड़े में थोड़ा सा सौंठ डालकर खाएं तो इससे काफी हद तक आराम होगा। फ्रेंड्स, अगर आप रात के भोजन के बाद थोड़ा सा गुड़ खाएं या फिर गुड़ खाकर गर्म पानी पी लें तो इससे आपका डाइजेशन तो अच्छा होगा ही, साथ ही साथ ये आपके तनाव को कम कर अच्छी नींद दिलाने में भी सहायक है। दोस्तों, एक बात का जरूर ध्यान रहे, आप जितना पुराना गुड़ खाते हैं यानी डार्क ब्राउन गुड़ खाएंगे उतना ही आपके शरीर के लिए फायदेमंद होगा। और अगर आप सफेद या फिर पीले रंग का गुड़ खाते हैं तो इससे आपको एलर्जी जैसे सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी समस्याएं हो सकती हैं। ये तो हमने आपको बताया कि गुड़ खाने का सही समय और सही तरीका क्या है। आइए अब हम बात करते हैं आखिर दिन भर में हमें कितनी मात्रा में गुड़ का सेवन करना चाहिए जिससे हम इसका भरपूर लाभ उठा सकें। दोस्तों, हमें एक दिन में 15 से 20 ग्राम गुड़ से ज्यादा नहीं खाना चाहिए, ये इसका मैक्सिमम डोज है। इससे ज्यादा मात्रा में गुड़ का सेवन करना हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक भी हो सकता है। पर अगर आप किसी पॉल्यूशन वाली जगह में रहते हैं या फिर आपको ज्यादातर कफ की शिकायत हो या फिर आपको कोई रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स हो तो आप इसे खाने की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, कुछ लोगों को ये लगता है कि गुड़ की तासीर गर्म होती है इसलिए इसे गर्मियों के मौसम में नहीं खाना चाहिए, जो कि बिल्कुल गलत है। जी हाँ, गुड़ को गर्मियों और सर्दियों दोनों ही मौसम में खाना चाहिए, केवल गर्मियों में इसे खाने की क्वांटिटी कम कर देनी चाहिए। और दोस्तों, हर किसी के शरीर की तासीर अलग होती है, इसलिए किन लोगों को इसका सेवन नहीं करना चाहिए यानी किन कंडीशंस में गुड़ खाने से नुकसान हो सकता है, आइए आपको बताते हैं। जिनके शरीर में किसी प्रकार की सूजन हो तो उन्हें गुड़ का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि गुड़ में सुक्रोज काफी अच्छी मात्रा में होता है, इससे सूजन की समस्या और भी बढ़ सकती है। इसके अलावा डायबिटिक पेशेंट को गुड़ का अधिक मात्रा में सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे ब्लड में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है और इससे उनकी प्रॉब्लम और भी बढ़ सकती है। और जिन लोगों को अल्सरेटिव कोलाइटिस की प्रॉब्लम हो तो उन्हें भी गुड़ खाने से परहेज करना चाहिए। फ्रेंड्स, ये तो आप जानते ही हैं, किसी भी चीज का सेवन अगर हम जरूरत से ज्यादा मात्रा में करते हैं तो वो हमारे शरीर को फायदे की जगह नुकसान पहुंचाता है। इसलिए अगर आप गुड़ का सेवन अधिक मात्रा में करते हैं तो इससे आपको वॉमिटिंग, सिर दर्द और पेट खराब होने जैसी समस्याएं हो सकती हैं। इसके अलावा अगर आप गर्मियों के मौसम में ज्यादा मात्रा में गुड़ का सेवन करते हैं तो इससे नाक से खून आने की प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि गुड़ गर्म तासीर का होता है। इसलिए दोस्तों, आप गुड़ का सेवन सही मात्रा में करें ताकि आप इसका भरपूर लाभ उठा सकें। फ्रेंड्स, एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहती हूँ। वैसे तो आप गुड़ का सेवन सभी चीजों के साथ कर सकते हैं, पर मूली के साथ इसे न खाएं, क्योंकि इससे आपको स्किन डिजीज हो सकता है। और अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो आयुर्वेद के अनुसार गुड़ के साथ फिश नहीं खाना चाहिए, ये आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। Okay, thank you friends, I hope मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इसी तरह के और भी जानकारी वाले Videos देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जो कि बिल्कुल फ्री है, और अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि वे भी इसका बेनिफिट ले सकें। बाय फ्रेंड्स, जल्द ही मिलते हैं नए Videos के साथ।